इस वीडियो में हम पढ़ेंगे declarative Sentence और उसकी Kinds के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे declarative sentences के बारे में। declarative, declarative sentence सही है। जैसे कि आपको मालूम होना चाहिए जो Kinds of Sentence होते हैं वो चार होते हैं और उनमें से क्या है जो पहला होता है वो है declarative sentences, सही है। जो declarative sentences होता है ये क्या होता है, ये या एक opinions होते हैं या एक स्टेटमेंट होता है या एक सजेशन होता है, सजेशन होता है और अक्सर ये एक फुल स्टॉप से एंड होता है, अक्सर ये एक फुल स्टॉप से एंड होता है, सही। एक क्या होता है, एक opinion होता है या एक फुल, अ, या एक सजेशन होता है या एक स्टेटमेंट होती है बेसिकली, सही है। और हमेशा फुल स्टॉप से, अ, क्या होता है, एंड होती है, सही। जैसे कि आप कहोगे I study book, I study a book, सही है। ये क्या है, एक declarative sentence है, सही। जैसे कि आप कहोगे I am going to school, I am going to school, सही है। I watch television, सही है। ये सारे declarative sentences बेसिकली एक स्टेटमेंट होती है, एक बयान होती है जो फुल स्टॉप से क्या होता है, एंड होती है। गॉट इट? Declarative sentence इसी को कहते हैं, सही है। अच्छा, जो declarative sentence होती है ये, आ, चार अकसाम के होते हैं। जो सबसे पहला होता है वो है सिंपल, सिंपल, सही है। जो सबसे पहला होता है सिंपल, सिंपल आ, जैसे कि आप कह सकते हो एक सादा सीधा, आ, जुमला होता है, एक सादा सीधा जुमला होता है जिसको हम अफर्मेटिव भी कहते हैं, सही, जिसको हम अफर्मेटिव भी कहते हैं, सही है। और एंड पॉजिटिव भी कहते हैं, इनको पॉजिटिव भी कहते हैं। बेसिकली ये क्या करते हैं, जो पॉजिटिव या सिंपल या सिंपल या अफर्मेटिव Sentence होते हैं, ये एक सादा सीधा जुमला कहते हैं जिसमें कोई चीज़ नेगेट नहीं हो रहा है, जिसमें कोई चीज़ नेगेट नहीं हो रहा है, एक सादा सीधा जुमला होता है। जैसे कि ऊपर वाले जो एग्जांपल है भी कह सकते हो, जैसे कि आप कहोगे I, I cook food, I cook food, सही है। इसमें कोई, अ, नेगेटिव थिंग नहीं है, ये सादा सीधा एक पॉजिटिव Sentence है। गॉट इट? इस तरह के और बहुत से सेंटेंसेस आप स्क्रीन पे देख सकते हो। गॉट इट? अच्छा, दो, जो दूसरा, आ, किस्म होता है declarative sentences की वो है नेगेटिव Sentence, वो है नेगेटिव Sentence. ये पहला था और दूसरा जो declarative sentence की किस्म है वो है नेगेटिव Sentence। नेगेटिव Sentence इसके नाम से आप, आ, जान सकते हो कि किसी चीज़ को जब आप नेगेट करते हो उसको हम नेगेटिव Sentence में लाएंगे। जैसे कि आप कहोगे, जैसे कि आपने ऊपर लिखा है आई कुक फूड, आप इसी को नेगेट करोगे। जैसे कि आप लिखोगे I don't cook food, I don't cook food, सही है, मैं फूड नहीं पकाता हूँ, मैं खुराक नहीं पकाता हूँ, सही है। अगर, अ, ऊपर लिखा है आई स्टडी बुक, आप इसको नेगेटिव में इस तरह लाओगे कि I don't study a book, I don't study a book, I don't watch television, सही, I am not playing cricket, I am not playing cricket, सही है, ये नेगेटिव है। अभी नेगेटिव की जो अकसाम में जाओगे, एक है सिंपल नेगेटिव और एक है डबल नेगेटिव, सही है। डबल नेगेटिव, डबल नेगेटिव में बेसिकली आप दो चीज़ें नेगेट कर रहे हो। जैसे कि आप कहोगे it is, it is not नॉट इम्पॉसिबल, सही है। इम्पॉसिबल जो है एक नेगेटिव वर्ड कहोगे, पॉजिटिव इसका जो है पॉसिबल जो है, ये मुमकिन जो है एक पॉजिटिव चीज़ को कहोगे, सही है। इम्पॉसिबल यानी कि नेगेटिव, सही है। ये दो चीज़ें आप नेगेट करो, इस वजह से डबल नेगेटिव बन गए। इसके बारे में मैंने एक तफसील से एक वीडियो बनाया है, आप उसको भी जा सकते हो, देख सकते हो। Got it. अच्छा, जो तीसरी चीज़ है वो है क्लेफ्ट सेंटेंसेस। तीसरी है वो है क्लेफ्ट सेंटेंसेस, वो है क्लेफ्ट सेंटेंसेस, सही है। क्लेफ्ट सेंटेंस भी declarative की एक किस्म है, सही है। क्लेफ्ट सेंटेंस में बेसिकली क्या होता है, एक सादा सीधा स्टेटमेंट को जब आप दो क्लास में तकसीम करोगे, डिवाइड करोगे, वो क्लेफ्ट सेंटेंस बनेगा, सही है। वैसे क्लेफ्ट जो वर्ड वर्ड है एक क्लीव से निकला है, एक वर्ब जो क्लीव है उसका उससे निकला है, उसकी तीसरी फॉर्म है, उसका मैंने डिवाइड करना, तकसीम करना, सही है। तो ये किस चीज़ को तकसीम करता है, एक सादा सीधा सेंटेंस को जब तकसीम करता है ताकि उस पर स्ट्रेस डालें, ताकि उस किसी वर्ड पर स्ट्रेस डालें, उसको हम क्लेफ्ट सेंटेंस कहेंगे। फॉर एग्जांपल आप कहोगे आप कहोगे फॉर एग्जांपल इसको हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, जैसे कि आई स्टडी अ बुक, आप कहोगे it was it is the book I study, it is the book I study. सही बेसिकली आपने इस सेंटेंस को दो क्लास में तकसीम किया, इस वजह से इन इस तरह के सेंटेंसेस को क्लेफ्ट करते हैं। इस पे मैंने एक पूरी वीडियो बनाई है, डिटेल से आप वहाँ पे जाकर देख सकते हो। एक और क्लेफ्ट सेंटेंस आप यूँ ले सकते हो, फॉर एग्जांपल आप कहोगे आई कुक फूड। और जो क्लेफ्ट होते हैं इट से तना स्टार्ट नहीं होते हैं, इसको ये उसमें इसकी एक अकसाम है, इट इट क्लेफ्ट कर देता है, सही है। डब्ल्यू एच क्लेफ्ट भी है, रिवर्स डब्ल्यू एच भी है, आल क्लेफ्ट भी है, सही है। मैं भी आल से बनाऊँ, फॉर एग्जांपल मैं लिखूंगा all I all I want is to study study a book, सही है। मैं बस एक ये चाहता हूँ कि एक किताब स्टडी करूँ, सही। इस तरह आपने इस सादा सीधे स्टेटमेंट को आपने क्लेफ्ट में तब्दील किया, सही है। जो चौथी है वो है एम्फेटिक, सही है। जो चौथी इसकी किस्म है वो है एम्फेटिक, एम्फेटिक सेंटेंसेस, सही। एम्फेटिक सेंटेंसेस बेसिकली क्या करें, आपने यहाँ पे सिर्फ एक ही वर्ड पे क्या किया, आपने बेसिकली एक ही वर्ड पे आपने स्ट्रेस डाला, सही है, इट के ज़रिए, सही है। लेकिन एम्फेटिक में क्या है, आप पूरे जुमले पे स्ट्रेस डालते हो, सही है। जैसे कि आपका यहाँ पे आपने लिखा है आई स्टडी द बुक, इस पे पूरे सेंटेंस को आप स्ट्रेस डालते हो, इसलिए ताकि वो ज़्यादा अहमियत का हामिल हो। जैसे कि आप अगर जब आप सादा सीधा कहोगे आई स्टडी द बुक, मैं किताब पढ़ता हूँ, इस पर कोई अहमियत ज़्यादा नहीं है। जब आप इस पर स्ट्रेस डालते हो, इसको एम्फेटिक बनाओगे, वो ज़्यादा अहमियत का हामिल बनेगा। जैसे आप कहोगे I do study a book, मैं की किताब को ज़रूर पढ़ना पढ़ता हूँ, सही है। यहाँ पे बेसिकली आपने ज़रूर डाला है, इस वजह से ये क्या है एम्फेटिक। और एम्फेटिक बनाने के लिए आपको डू विल का इस्तेमाल करना होगा, सही है, जुमले में। और जो वर्ब एंड Subject के दरमियान आएगा, I do study, I do play cricket, सही है, मैं क्रिकेट ज़रूर खेलता हूँ। तो इस तरह से आपका एम्फेटिक Sentence बन गया। और I hope you got it, you understood it. अगर कोई क्वेश्चन हो इन बारे में आप पूछ सकते हो। थैंक्स।